जो इंस्ट्रक्शन है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इन इंस्ट्रक्शन को जो है आप वन बाय वन करके अभी से पढ़ लीजिए, ताकि जब आप पेपर में जाओ तो दोस्तों आपको किसी भी प्रकार का जो है वो नुकसान ना हो, किसी भी प्रकार से आपका पेपर ना छूटे। देखिए, all candidate who intend to appear in written examination be advise to get themselves vaccinated against Covid corona immediately. तो यही दोस्तों एडवाइस दी गई है कि जो भी स्टूडेंट आए वो कोरोना का टीका लगवा कर आए, लेकिन यहाँ पर ये अनिवार्यता नहीं है। यहाँ पर दोस्तों मस्ट शब्द का प्रयोग नहीं किया गया। अगर मस्ट शब्द का यहाँ पर प्रयोग होता तो समझ लो लगवा के जानी थी, लेकिन यहाँ पर एक एडवाइस सी दी गई है। Candidate must come with their face covered with mask. सभी जो स्टूडेंट है दोस्तों उसको मास्क लगा के जाना है, ऐसा नहीं है कि वापस जाके रुमाल बांध लिया तो आपका जो है आपको दिक्कत हो सकती है। मैं पहले ही बता देता हूं दोस्तों, बिना फेस मास्क के आपकी एंट्री किसी भी कीमत पर नहीं होगी। Candidate may be asked to remove the mask for identification purpose. आपको जो है आपको मास्क हटाने के लिए आपका बोला जा सकता है ताकि आपकी पहचान हो सके, क्योंकि आपकी थर्मल स्क्रीनिंग भी वहाँ पर जाकर होगी दोस्तों, सैनिटाइजेशन भी वहाँ पर आपका जाकर होगा। और सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखनी है दोस्तों, सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखनी है, बिल्कुल भी लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। Candidate must bring legibly printed admit card with two recent coloured photograph. तो दो फोटोग्राफ लेके जाने हैं आपको कलर्ड दोस्तों, ध्यान रखना है इस चीज़ का विशेष रूप से। One pasted on admit card at mark be duly attested by gazetted officer, वो मैंने ऊपर बताया था, वो अटेस्टेड होना चाहिए। And one identity proof and one identity proof with photo like driving licence, voter ID card, Aadhaar card, passport etcetera. एक जो है आपको दोस्तों आईडी कार्ड ज़रूर से ज़रूर दे लेकर जाना है। अगर आपके पास दो कलर्ड फोटोग्राफ नहीं होंगे, आपके पास एडमिट कार्ड नहीं होगा दोस्तों, आपके पास कोई आईडी नहीं होगी, तो एग्जामिनेशन सेंटर में आपको दिक्कत हो सकती है, आप लेट हो जाओगे, आपका नुकसान हो जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, पहले से ही ये तैयार कर लेना आप सभी, ठीक है दोस्तों। आपकी क्वालिफिकेशन वगैरह पूरी होनी चाहिए। अगर आपकी क्वालिफिकेशन नहीं है दोस्तों तो आपको जो है किसी भी स्टेज पर जो है वो आपका कैंडिडेचर जो है वो ख़त्म किया जा सकता है, ठीक है दोस्तों, ये ध्यान रखना है। Admit card is provisional. Admit card जो आपको जारी किए गए हैं ये सिर्फ एक प्रोविजनल के तौर पर जारी किए गए हैं, इनका जो है सिलेक्शन से कोई लेना देना नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखना। कभी सोचो कि मेरा एडमिट कार्ड आ गया तो इसका मतलब मेरा सिलेक्शन हो गया, सिलेक्शन उसी का होगा जो पास करेगा दोस्तों, ठीक है। Candidate should report before entry reporting time mentioned in the admit card at examination center to enable sanitization frisking by security staff. तो इनके कहने का ये मतलब है दोस्तों यहाँ पर कि कैंडिडेट जो है वो समय से एग्जामिनेशन सेंटर पर पहुँच ले ताकि उसका सैनिटाइजेशन भी हो जाए और उसका जो चेकिंग वगैरह है वो सारे हो जाए, बायोमेट्रिक वगैरह हो जाए, सारी चीज़ें जो है वो हो जाए, ठीक है दोस्तों। ये लिखे लिख कहने की बात है कि आप जितना जल्दी जाओगे उतना जल्दी आप एग्जाम में बैठ पाओगे। Candidate shall ensure at start of examination and within first five minute. पहली पाँच मिनट में आपको पेपर देख लेना है दोस्तों एक बार कि किस कोई पेपर आपको दिया गया उसका कोई पेज जो है कटा फटा तो नहीं है, क्या पता उसका कोई पेज ही गायब हो। अगर शुरू की पाँच मिनट में अगर आप उसको दे दोगे, आपके पास कोई कटा फटा पेपर आ गया और अगर आप उसको दे दोगे तो वो आपका बदल दिया जाएगा दोस्तों, नहीं तो जो है वो आप स्वयं उसके जिम्मेदार होंगे। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी है, ठीक है।
Candidate shall make sure to fill the correct test booklet code no on the O M R sheet. O M R sheet पर जो है वो करेक्ट बुकलेट नंबर लिखना है, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना है। Indicate there non filling of name and roll number as per instruction it will be deemed to be incorrect. अगर आप रोल नंबर वगैरह उसके ऊपर नहीं भरोगे दोस्तों तो आपका कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो सारी चीज़ें जो है जो भी मांगी गई आपसे वो भर के आनी है, ठीक है। Candidate are warned to not to fold, किसी भी प्रकार से आपको जो आंसर शीट है उसको फोल्ड नहीं करना है, पाड़ना नहीं है, डिस्ट्रॉय नहीं करना है, और या फिर उसको पेन से, पेन के साथ उसके ऊपर कुछ भी नहीं करना है। जैसे कि किसी ने दो गोले भर दिए तो क्या करते हैं, इसको पेन से खुरच देते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं करना है। आपका जो है अगर किसी की पकड़ में ये चीज़ आ गई तो दोस्तों आपका कैंडिडेचर वो ख़त्म भी हो सकता है, ठीक है। पेन जो यूज करना है दोस्तों blue and blue and black pen provided by the commission. तो पेन आपको लेकर नहीं जाना है, पेन जो है वो आपको वहीं पर दिया जाएगा दोस्तों, ठीक है। फ़ोन वगैरह कुछ भी नहीं लेकर जाना है, बेल्ट नहीं डाल के जानी है, ये जो ऑर्नामेंट्स वगैरह है, रिंग चैन, ईयर रिंग्स वगैरह है, ये नहीं लेके जाने हैं। इस तरह की कोई भी चीज़ नहीं लेके जानी है दोस्तों आपको। आपका फ़ोन, अगर आप फ़ोन लेकर जाए तो किसी बंदे को साथ में लेकर जाए दोस्तों। अगर आप किसी दुकान वगैरह पर रखेंगे, रेडी पर रखेंगे तो वहाँ पर ख़तरा है, आपका फ़ोन उठ सकता है, ठीक है दोस्तों। इस चीज़ का ध्यान रखना है। आपका जो पेपर होगा सीसीटीवी के अंदर होगा दोस्तों, सब कुछ आपका स्कैन होगा, ये चीज़ भी ध्यान रखनी है, ठीक है दोस्तों। अगर कोई कैंडिडेट ये कहता है कि मेरा जो एग्ज़ाम सेंटर बदल दो, मेरा जो टाइम बदल दो, तो ऐसा कुछ भी पॉसिबल नहीं है, ऐसा अब नहीं हो सकता दोस्तों, ठीक है। The will be told with the candidate by the the scanned photograph. तो कैंडिडेट का जो स्कैंड फोटोग्राफ आएगा, जो कि कमीशन के पास आपने फार्म भरते हुए अप्लाई किया था, वो जो है इन्विजिलेटर है आपका स्कैन करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो स्कैन करेंगे तो आपकी उसमें शक्ल भी मिलनी चाहिए, ऐसा ना हो कि आप किसी और को भेज दो और वो आपका फ़ोटो मिलाकर देखेगा तो वो आप तो मिलोगे नहीं। तो आजकल तो बहुत सारी टेक्निकें हैं स्कैन करने की, ठीक है। Candidate shall not be allowed to go to toilet washroom during the first and last thirty minute. शुरू के तीस मिनट और लास्ट के तीस मिनट जो है दोस्तों, तो वहाँ पर आपको वॉशरूम में नहीं जाने दिया जाएगा, तो अपने शुरू में तैयार हो के जाए भाई, ठीक है। Candidate will not be blank. O M R sheet को जो है आप ब्लैंक नहीं छोड़ सकते दोस्तों। अगर आपकी O M R sheet blank पाई जाती है तो इन्विजिलेटर जो है आपका वो उसको कैंसल्ड लिखेगा, उसके ऊपर क्रॉस मार देगा, ठीक है दोस्तों। There will be three copy of O M R answer sheet. O M R answer sheet की तीन कॉपी होगी, ओरिजिनल कॉपी, कमिश्नर को, कमीशंस कॉपी और कैंडिडेट्स कॉपी। तो मतलब तीन कॉपी मिलेगी दोस्तों आपको ओ एम आर की, ठीक है, जिसमें गोले भरोगे। After the examination is over the candidate shall hand over the O M R sheet completely all the three copies and admit card to the invigilator and thereafter invigilator will hand over the candidate copy to the candidate. इसका मतलब ये है दोस्तों, आपको तीनों की तीनों कॉपी जो है आपका जो, जो मास्टर होगा आपके कमरे के अंदर, इन्विजिलेटर बोलेंगे उसको, तो उसको तीनों की तीनों कॉपी देनी है। और फिर वो इन्विजिलेटर क्या करेगा, उनको एक बार मैच करेगा और मैच करके जो आपकी कॉपी है वो आपको दे देगा। तो ये चीज़ भी ध्यान रखनी है दोस्तों।
किसी भी प्रकार के देखिए दोस्तों, हिंदी में भी प्रश्न दे रखा है, इंग्लिश में भी प्रश्न दे रखा है। इस इस प्रकार के प्रश्न में जो है कुछ एरर पाया जाता है तो इंग्लिश वाला जो है वो, वो माना जाएगा, इंग्लिश वाला जो है वो करेक्ट माना जाएगा। मान लो एक जगह देखिए दोस्तों, हिंदी में लिख दिया पचास प्रतिशत और इंग्लिश में लिख दिया दोस्तों चालीस प्रतिशत, तो आपको जो है वो चालीस प्रतिशत वाला करेक्ट माना जाएगा। तो एक बार देख लेना थोड़ा सा, वैसे इस तरह के बहुत कम चांस होते हैं, ठीक है दोस्तों। अगर किसी भी प्रकार के कैंडिडेट ने इनडिसिप्लिन दिखाया है दोस्तों तो उसके ऊपर जो है वो एचएसएससी उसका कैंडिडेचर जो है वो ख़त्म भी कर सकती है। फ्यूचर में जो एचएसएससी के एग्जाम होंगे वो उसके अंदर वो नहीं बैठ सकता और उसके अंदर जो है क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स भी उसके खिलाफ वो चला सकती है। बाकी जो भी दो जो रिजल्ट होगा दोस्तों और जो इंटरव्यू वगैरह होगा, जो भी फिजिकल वगैरह होगा, वो कमीशन की वेबसाइट पर आपको डाल दिया जाएगा। I have read the instruction given above, मैंने ऊपर दी गई इंस्ट्रक्शन पढ़ ली है and undertake to abide by the same. और जो अबाइड बाय का मतलब होता है आज्ञा का पालन करना, तो मैं और मैं ये जो सारी की सारी जो कंडीशन है इसकी आज्ञा का पालन करूंगा। तो ये जो है दोस्तों आपने अभी पढ़ लेना, ये दोस्तों अभी पढ़ लोगे तो आपको फ़ायदा रहेगा, क्योंकि एग्जाम के अंदर आपको पढ़ना नहीं पड़ेगा बार बार में। तो दोस्तों इसी प्रकार की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे भाई।